2022 में अखिलेश यादव चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे, इन अटकलों पर आज विराम लगाते हुए पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव रामगोपाल यादव ने मीडिया से मुखातिब होकर ऐलान किया कि अखिलेश यादव मैनपुरी की करहल विधानसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे और भारी मतों से जीत कर आएंगे। अगर हम करहल विधानसभा सीट की बात करें तो इसी सीट से नेताजी यानी मुलायम सिंह यादव भी चुनाव जीतकर लखनऊ पहुंचे थे और अब उनके बेटे अखिलेश यादव इस सीट से पहली बार विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे। आपको बता दें, करहल सीट समाजवादी पार्टी के लिए बेहद सुरक्षित मानी जाती है क्योंकि ये सीट यादव बाहुल्य है और यहाँ पर समाजवादी पार्टी का काफी लंबे समय से दबदबा है। अगर हम बात करें भारतीय जनता पार्टी की तो 2002 में पहली बार भारतीय जनता पार्टी ने इस सीट से जीत हासिल की थी। उसके बाद आज तक समाजवादी पार्टी का ही परचम इस सीट पर लहरा रहा है। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट वीरेंद्र कुमार सैनी के साथ बलराम पांडे, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।